हेलो my students, हमने प्रीवियस लेक्चर में Push Pull Amplifier के बारे में बात किया, <clears throat> जिसमें Push Pull Amplifier मैंने बताया आपको होता क्या है, बेसिक ऑपरेशन क्या है, यूजेस क्या है। हाँ, उसको मैं रिपीट करूँ एक बार कि Push Pull Amplifier में होता क्या है। Okay, push upward pull downward like that. Okay, आ, इसमें होता क्या है कि जो भी हम लोग इनपुट सिग्नल देते हैं, ओके, वो input signal two separate signals में कन्वर्ट होता है by using the two transistors. ये वन स्टेज एम्पलीफायर है, याद रखेंगे। बाय यूजिंग टू ट्रांजिस्टर्स जो है दो सेपरेट सिग्नल्स में कन्वर्ट होता है। ओके, बट दोनों सिग्नल्स जो होते हैं वो आइडेंटिकल होते हैं, लेकिन वो दोनों जो है they are out of phase by 180 degree, यानी कि अपोजिट इन फेज होते हैं। और दोनों जो है फाइनली लोड में कंबाइंड होके, ओके, फॉर्म करके ऐड करके जो एडअप देते हैं signals, that is the collector current. Of course transistor का आउटपुट कलेक्टर होता है, कलेक्टर करंट, और वो जो हमारा आउटपुट आएगा वो इनपुट के जैसा सेम सेम सिग्नल आएगा, बट जो एम्पलीट्यूड होगा वो क्या आएगा, ज़्यादा आएगा, है ना, क्लियर। तो ये हमारा जो है मैंने बताया था class A, class B, class A B push pull में हम इसको देखते हैं। तो ये हमारा class A push pull amplifier है, जिसमें आपको दिखेगा ओके कि इस सर्किट में class A push pull amplifier में in which two transistors Q1 and Q2, Q1 and Q2 are used as push pull amplifier. ये जो दोनों जो Q1 Q2 transistors है they are identical in nature. Okay, तो ये Q1 Q2 identical हमारा ट्रांजिस्टर्स है। ओके, यहाँ पे आप देखेंगे कि दोनों का जो इमीटर टर्मिनल्स है this one, okay, ये इमीटर टर्मिनल जो दोनों का है, ओके, एक इसका और एक इसका, they are interconnected. Okay, they are connected together. Okay, they are connected together, दिख रहा है आपको, है ना, ये आपस में क्या है, कनेक्टेड है। Okay, they are connected together and the input signal is applied, input signal is applied to the input of two transistors. Input transistors का क्या है, ये दोनों, okay, through the input step up transformer. तो हम लोग जो यहाँ पे इनपुट सिग्नल अप्लाई कर रहे हैं, okay, through the input step up transformer, वो भी हमारा कैसा, सेंटर टैप्ड। ओके, तो ये हम लोग ने इनपुट अप्लाई किया, ये ट्रांसफार्मर है, सेंटर टैप्ड है, इस सेंटर टैप के थ्रू एक इनपुट इसमें चला गया, एक इनपुट इसमें चला गया।
Clear? Input is applied, input signal is applied to the input यानी कि ट्रांजिस्टर का बेस। ऑफ कोर्स ट्रांजिस्टर का बेस हम लोग यहाँ पे इनपुट ले रहे हैं, है ना। ओके, तो ट्रांजिस्टर का बेस इनपुट दिए, ओके, तो हम लोग ने क्या किया, ऑफकोर्स हम लोग जानते हैं कि सारे ट्रांजिस्टर्स में जो है बीजेटी में हमारा जो है कॉमन मीटर बेस्ड एम्पलीफायर होता है। ओके, तो ये बेस इनपुट हो गया, कलेक्टर और से आउटपुट ले रहे हैं तो कॉमन मीटर कॉन्फ़िगरेशन है हमारा। तो बेस में हम लोग इनपुट दिए और इमीटर को आपस में कनेक्ट कर दिए, और जहाँ कनेक्टेड है उसको हम लोग क्या किए, उस पॉइंट को ग्राउंड कर दिए। क्लियर है ये, है ना। नाउ अब यहाँ पे हो क्या रहा है भाई कि ये जो ट्रांसफार्मर्स है, अगर ये मान लेते हैं चूँकि ये साइनुसॉइडल है तो मान लेते हैं पॉजिटिव हाफ के लिए, तो पॉजिटिव हाफ के लिए तो यहाँ पॉजिटिव यहाँ निगेटिव आएगा नहीं, तो यहाँ पॉजिटिव यहाँ निगेटिव आया, तो इस पॉजिटिव के कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पॉजिटिव आएगा, यहाँ निगेटिव आएगा। यानी कि ये चूँकि सेंटर टैप्ड है तो यहाँ पॉजिटिव पोलरिटी, तो we one इस टर्मिनल पे पॉजिटिव, यहाँ पे we one जो है क्योंकि यहाँ पे we one, okay, तो यहाँ पे we one negative terminal, यानी कि यहाँ पे क्या हो रहा है, this transformer provides two opposite polarities signals, input signals to the two transistors. Okay, दोनों ट्रांजिस्टर्स को जो इनपुट मिल रहा है वो क्या है, अपोजिट पोलरिटी पे, but they are same signals, है ना। ये क्यों हो रहा है, सेंटर टैप्ड होने के कारण भी हो रहा है, नहीं भी रहता तब भी होता। ओके, सेंटर टैप्ड लिए हम लोग सिर्फ यहाँ पे वीसीसी को सप्लाई करने के लिए, गॉट it. तो ये हो गया। अब यहाँ पे जो कलेक्टर टर्मिनल्स है, ध्यान से देखेंगे, ये कलेक्टर टर्मिनल्स है हमारा। Okay, this collector terminals of, of the transistors are connected to the, कहाँ कनेक्टेड है भाई, to the two ends of the output step up transformer. Okay, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है two ends of the step up output transformer के प्राइमरी वाइंडिंग का जो आपका दो टर्मिनल्स है, उन दो टर्मिनल्स से आपका क्या हो गया कि इसका आउटपुट कनेक्टेड है। एम आई क्लियर, है ना। तो ये इसका आउटपुट कनेक्टेड हो गया, है ना। अब यहाँ पे जो रेसिस्टर्स R one and R two, आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये जो सेंटर टैप्ड इनपुट ट्रांसफार्मर है, ये आउटपुट सेंटर टैप्ड है, इसमें इनपुट सेंटर टैप्ड है, दोनों आपस में कनेक्टेड है, but through the V C C R one and R two. Okay, तो यहाँ पे आर वन और are to जो रेसिस्टर है, okay, they are used ओके, तो यहाँ पे हो गया रहा है सिंपल कि यहाँ पे एक लोड कनेक्टेड है, load R L, load R L connected है, connected across the secondary of the output step up transformer. Okay, और यहाँ पे जो इसका टर्न रेशियो है N one N one two N one, तो two N one is to N two इसका क्या है, टर्न रेशियो है, याद रखेंगे। अब यहाँ पे जो दो ट्रांजिस्टर का क्वोशेंट करंट है या कलेक्टर करंट है, यानी कि आई सी वन और I C two, okay, they are equal in magnitude, क्योंकि ट्रांजिस्टर हमारा इक्वल है, बायसिंग हम लोग सेम किए हुए हैं, then they are equal in magnitude. Okay, they are equal in magnitude but flows in opposite direction, flows in opposite direction through each terminals of the winding. अब यहाँ दिख रहा है ये इस डायरेक्शन में और ये इस डायरेक्शन, गॉट it? नहीं तो अपोजिट मैंने दिखाया था आपको Push Pull Amplifier का, इसके पिछले का वीडियो लेक्चर देखेंगे तो मैंने उसमें दिखाया था, मैंने बताया भी था कि दोनों कलेक्टर करंट जो है दोनों आपका सेम मैग्नीट्यूड का होगा आउटपुट इसका, बट होगा क्या भाई कि दोनों का polarity always out of phase होगा, तो आउट ऑफ फेज यानी कि अपोजिट डायरेक्शन, सिंपल है ना। तो यहाँ पे ये प्राइमरी वाइंडिंग के थ्रू अपोजिट डायरेक्शन में ये फ्लो कर रहा है, ये हमारा मोटो भी था। ओके, और इसके कॉरस्पॉन्डिंग हम लोग आउटपुट कंसीडर करते हैं। नाउ सी, तो मैंने ये भी बताया आपको कि जो VCC है, VCC supply is provided to the collectors of this two transistors. Okay, provided collectors this two transistors, है ना, through the primary of output step up transformer. Primary के थ्रू जा रहा है, नहीं, VCC कनेक्टेड है। अब हम लोग देखेंगे इसका सर्किट ऑपरेशन।
सर्किट ऑपरेशन, ये तो हमारा कंस्ट्रक्शन का हम लोग बात कर लिए, कैसे कैसे कनेक्टेड है, क्यों कनेक्टेड है, ये सारा बात कर लिए। हम लोग इसका अब सर्किट ऑपरेशन देखेंगे। अब यहाँ पे जो आउटपुट है, those output is collected from the output transformer. Output transformer यानी कि ये यहाँ से जो भी आउटपुट आएगा वही लोड के अक्रॉस आउटपुट आएगा ऑलवेज, फर्स्ट थिंग्स। ओके, यहाँ पे जो प्राइमरी आपका है ट्रांसफार्मर का, ओके, प्रैक्टिकली इसके थ्रू जो है कोई भी डीसी कंपोनेंट नहीं आएगा, यानी कि the primary of the transformer has practically no DC component through it. Of course AC transformer हमारा है तो कोई भी डीसी कंपोनेंट नहीं आना चाहिए प्रैक्टिकली। ओके, अब transistors Q1 and Q2, okay, transistors Q1 and Q2 have their collector current IC1 and IC2. Okay, IC1 and IC2, and they flows through the primary of output step of transformer. इसके थ्रू फ्लो कर रहा है, क्लियर। ओके, सो that अब इस IC1 और इस IC2 के कॉरेस्पॉन्डिंग, ओके, ये दोनों का सम होगा, इसमें हमारा प्राइमरी वाइंडिंग में जा रहा है। ओके, मैंने पहले ही बोला कि they are equal in magnitude but flows in opposite direction through the primary of the output transformer. Okay, तो ये भी हमारा हो गया। नाउ जैसे ही हम लोग जो है इनपुट देंगे, when the AC signal input is applied, okay, input दिए, जैसे ही इनपुट दिए यहाँ पे V1 आ गया, प्लस पोलरिटी, यहाँ प्लस पोलरिटी, यहाँ माइनस पोलरिटी आ गया। ओके, तब हमारा क्या होगा, ये चूंकि प्लस पोलरिटी है यानी कि ये जो हायर पोटेंशियल होगा इसके कंपेयर में, यानी कि इसमें इनपुट जो होगा, ओके, ये लेस पॉजिटिव होगा then the ट्रांजे इसमें Q1 के कॉरेस्पॉन्डिंग। तो हम लोग बोल सकते हैं ओके कि यहाँ पे ये क्या होगा भाई, आ, this terminal has more, is more positive with respect to this terminal. Plus और माइनस का मतलब यही होता है, माइनस मतलब निगेटिव नहीं, voltage can't be negative, they have the less potential. Okay, तो यहाँ पे तो बेस क्या हो रहा है, base of the transistor Q1 is more positive than the base of the transistor Q2। Clear? Okay, तो यहाँ पे ये क्लियर हो गया कि ट्रांजिस्टर Q2 का बेस जो है लेस पॉजिटिव है as compare to transistor, uh, Q1 के बेस के रिस्पेक्ट में। तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो ट्रांजिस्टर Q1 का कलेक्टर करंट है IC1, ये राइज करेगा।
ओके, मोर पॉजिटिव होगा as compare to collector current I C two, ये डाउनवर्ड होगा, है ना। तो मैंने क्या बोला, push up pull down. Okay, तो पुश अप यानी कि हमारा क्या होगा, सिंपल कि ये अपवर्ड पुश होगा, ये डाउनवर्ड पुल होगा, because ये लेस पोटेंशियल पे, ये हायर पोटेंशियल पे है। तो जैसा आप इनपुट देंगे उसी के कॉरस्पॉन्डिंग हमारा आउटपुट आएगा, नहीं तो इसलिए हम लोग बोलते हैं कि the collector current I C one of transistor Q one increases, okay, increases while the collector current I C two of the transistor Q two decreases. Okay, तो इसी तरह हम लोग यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पुश और पुल का कंसेप्ट आ रहा है, hence the name push pull amplifier. Okay, तो हम लोग यहाँ पे ये देख लिए। अब इन अनदर वर्ड्स, अब ये देखो हम लोग बात करें कि when the base current of the transistor is positive with respect to quiescent point, then, then what happen, then collector current increases. Okay, at the same time अगर बेस करंट जो है दूसरे ट्रांजिस्टर का वो डिक्रीज हो रहा है, ऑफकोर्स ये जो है लेस पोटेंशियल पे तो घट रहा है, then which causes a drop in collector current. यही कारण है कि हमारा आई सी टू क्या होगा, ड्रॉप होगा। ये दूसरे वर्ड में, पहले वर्ड में आप सिंपल सोचो, हायर पोटेंशियल पे है, इधर ज़्यादा स्ट्रेंथ हो रहा है पोटेंशियल का तो ज़्यादा करंट होगा, इधर कम स्ट्रेंथ हो रहा है तो कम करंट होगा। ओके, तो since these two current I C one and I C two flows in opposite direction, मैंने पहले ही बोला है ना, ये इस तरह से और ये इस तरह से flows in opposite direction in the two halves of the primary of the output transformer. ये प्राइमरी का आधा इधर और आधा इधर, तो आधा में इस तरह से फ्लो कर रहा है और आधा में इस तरह से फ्लो कर रहा है। ओके, हेंस तो ये पॉजिटिव हो गया, ये नेगेटिव है, hence the flux produced by this two current, तो ये पॉजिटिव फ्लक्स, इसके चलते नेगेटिव फ्लक्स। ओके, तो जो भी फ्लक्स प्रोड्यूस्ड होगा बाय this current, ये आल्सो, ये भी अपोजिट डायरेक्शन में होगा। ओके, तो यहाँ पे ये चीज़ ये भी क्लियर हो गया। अब यहाँ पे जो ओवरऑल ऑपरेशन हो रहा है, okay, overall operation results in the AC voltage induced in the secondary of the output transformer. इसके चलते आउटपुट आएगा, इसके चलते आउटपुट आएगा। ओके, अब यहाँ पे जो इसका मैग्नीट्यूड होगा वही मैग्नीट्यूड लोड के कॉरस्पॉन्डिंग जो वोल्टेज होगा सेम मैग्नीट्यूड का होगा, है ना, which will be proportional to the difference of the current. Okay, V out is proportional to the difference in current I C one and I C two. Okay, चूँकि ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है तो ये हमेशा क्या होगा, एडिटिव नेचर का होगा। आई सी वन और आई सी टू दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है ना। ओके, तो ये आई सी दोनों के डिफरेंस का होगा। ओके, now सिमिलरली ये तो हम लोग हाफ साइकिल के लिए बात की, अब अनदर हाफ साइकिल में ये क्या होगा, ये निगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा, ये निगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव हो जाएगा, यहाँ निगेटिव यहाँ पॉजिटिव। तो अब ये लेस पोटेंशियल पे हो गया as compare to B two, तो इसके कंपेयर में ये हमारा आई सी वन जो है वो लेस होगा as compare to I C two. Okay, <clears throat> तो हाफ साइकिल के लिए इसमें अगर जो है यहाँ इस तरह का आया तो अनदर हाफ साइकिल में जो होगा वो इस तरह का आएगा, नहीं तो यहाँ पे अनदर हाफ साइकिल में जो है आई सी टू जो होगा वो आई सी वन से हमारा ज़्यादा होगा, मोर। तो इन दिस की जो वोल्टेज डेवलप्ड होगा across the load, okay, will again corresponding to the difference in collector current. Okay, ये क्या होगा अब I C two minus I C one का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। ओके, बट यानी कि हम इसको बोल सकते हैं V out is directly proportional to minus I C one minus I C two. तो एक पॉजिटिव आया तो जैसे ही निगेटिव करेंगे तो ये आ जाएगा इस तरह से, है ना। ओके, इसका माइनस, इसका माइनस यानी कि ये, तो यानी कि जो भी आप इनपुट सिग्नल जैसा दिए वैसा आपका आउटपुट सिग्नल आ गया, बट उसका स्ट्रेंथ क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो ओवरऑल जो ऑपरेशन हो रहा है, okay, that results and AC power is derived across the load. Okay, अब यहाँ पे during any given half cycle of the output signal, okay, one transistor is being driven, एक ट्रांजिस्टर ड्राइव ड्रिवन मतलब खिंचा रहा है, पुश किया जा रहा है, okay, pushed deep into the conduction. Okay, while जैसे हमारा जब पॉजिटिव हाफ पहले था तो इसमें ये कंडक्शन में जा रहा था, है ना, और दूसरा नॉन कंडक्टिंग यानी कि पुल्ड आउट हो रहा था। Okay, hence the name push pull. अगर जैसे निगेटिव हाफ साइकिल हुआ तो ये हमारा पुल डाउन हो रहा था, ये हमारा पुश अप हो रहा था। Okay, hence the name push pull amplifier. I think no problem, है ना। नाउ अब अगर हम लोग एडवांटेज देखना चाहें तो अगर हम लोग इसका एडवांटेज देखना चाहें तो फर्स्ट एडवांटेज क्या है कि जितने इवन हार्मोनिक्स इसमें होते हैं, जब हम लोग एक्सप्रेशन निकालेंगे तो हम लोग देखेंगे, अभी हम लोग इस, इसको याद रखेंगे, all even harmonics are eliminated. Okay, तो जितना इवन हार्मोनिक्स आपका एलिमिनेट होगा तो आपको याद होगा हार्मोनिक डिस्टॉर्शन, जो मैंने डिस्टॉर्शन बताया था आपको, तो वो हार्मोनिक डिस्टॉर्शन क्या होगा, वो भी रिड्यूस्ड होगा because of, because of distortion of each collector current, because of cancellation of distortion of each. एक आपका क्या है, एक ऊपर एक नीचे, तो दोनों क्या करेगा, एक दूसरे को कैंसिल कर देगा, है ना। तो कैंसिल कर देगा तो उसके चलते आपका डिस्टॉर्शन क्या होगा, रिड्यूस होगा। ओके, दूसरा एडवांटेज क्या है कि जो आउटपुट आ रहा है Push Pull Amplifier का, they have the half symmetry.
Okay, half wave symmetry आप देखेंगे फॉरियर सीरीज में भी इस चीज़ को देखेंगे, डोंट वरी। ओके, उसी तरह से तीसरा जो एडवांटेज है, it gives the more output per transistor because of the less distortion. Okay, distortion कम होने के कारण जो है आउटपुट आपका क्या होगा, मोर होगा, है ना। नाउ डिसएडवांटेज, डिसएडवांटेज का क्या है, it requires two identical transistors to produce equal amplification. Same amplification हो रहा है, उसके लिए दो ट्रांजिस्टर के रिक्वायरमेंट डिसएडवांटेज है। Okay, there is the requirement of centre tapping transformer, वो भी दो दो, है ना, तो सेंटर टैपिंग रिक्वायरमेंट ट्रांसफार्मर का है, है ना। साथ साथ ये हमारा चूँकि दो दो ट्रांसफार्मर इसमें इन्वॉल्व है, then it needs bulky and expensive. आपको साइज भी ज़्यादा हो जाएगा, दो दो ट्रांसफार्मर होने के कारण कॉस्टली भी हो जाएगा। क्लियर? तो यहाँ पे आई थिंक कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। ये आई सी वन और आई सी टू का जो कंसेप्ट है, आप इस तरह से इसको देख सकते हैं कि अगर मान लेते हैं कि आई सी वन हमारा जो है ये इस तरह से आ रहा है, ओके, तो आई सी टू क्या होगा, जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में होगा, सॉरी दिस वन। ओके, तो जब हम लोग I C one minus I C two करेंगे तो माइनस आई सी टू मतलब हट, हम लोग अगर minus I C two draw करें, ये आई सी टू है तो माइनस मतलब ऊपर चला गया, दिस वन, तो ये सेम सेम वेव फॉर्म आपको दिख रहा है, I C one minus I C two यानी कि I C one plus minus I C two, तो ये दोनों क्या होगा, एड अप हो जाएगा। तो रिजल्टेंट जो होगा हमारा वो क्या होगा, मोर मैग्नीट्यूड का मिलेगा।
क्लियर? तो ये हमारा क्या हो गया, class A push pull amplifier. I think there is should be no problem, है ना। नाउ हम लोग नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में सेम कंसेप्ट के साथ फिर से मिलेंगे class B push pull amplifier. Okay, thank you.